ये PWD का एसएसआर है 2022-23 का। अब आने वाला जो रहेगा वो 24-25 का रहेगा, जो कि अभी तक नहीं आया है। जब आएगा तो हम इस पर बात करेंगे और उसके मुताबिक एस्टिमेट बनाएंगे। जब हम काम करते हैं तो सबसे पहले हम मेज़रमेंट शीट बनाते हैं, उसके बाद रेट एनालिसिस बनाते हैं, उसके बाद अगर उस आइटम को मटेरियल लग रहा है तो फिर मटेरियल की शीट बनाते हैं, उसके बाद Abstract की शीट बनाते हैं और फिर रिकैप बनाते हैं। इस तरीके से एक के बाद एक हम काम करते हैं। ये जो टोटल होती है ये यहाँ Abstract शीट में आती है। ये जो रेट होता है ये रेट एनालिसिस से यहाँ से जो फाइनल रेट होता है वो यहाँ से आता है। अभी देखिए मैं यहाँ से पूरा इसे डिलीट कर देता हूँ और आपको बताता बतलाता हूँ कि किस तरीके से रेट एनालिसिस हम बनाते हैं। सबसे पहले देखो यहाँ पे नंबर है, आइटम नंबर, तो मैं यहाँ क्लिक करके इक्वल करूँगा। यहाँ पर मेज़रमेंट है, यहाँ पे क्लिक करके इंटर कर दूंगा। उसके बाद देखो बिल्कुल इसके बाद यहाँ पर इसके यहाँ पर बिल्कुल देख सकते हैं आप कि यहाँ पे डिस्क्रिप्शन ऑफ the item है, तो यहाँ हम इक्वल करेंगे, ये मेज़रमेंट है, यहाँ पे क्लिक करके एंटर कर देंगे। उसके बाद इसके ऊपर क्लिक करना है, ये होम टैब है, ये अलाइनमेंट का ग्रुप है, पैनल है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ क्लिक करेंगे, उसके बाद ये बॉक्स पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखो सेंटर है, इसे जस्टिफाई, यहाँ पर देखो बॉटम है, इसको टॉप। उसके बाद देखो यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, अगर यहाँ क्लिक करूँगा तो ये सेंटर में आ जाएगा और अगर यहाँ क्लिक करूँगा तो ये टॉप पे आ जाएगा। उसके बाद मैं यहाँ क्लिक करूँगा, इक्वल मेजरमेंट, इस पे इंटर करेंगे तो देखो ये आ जाता है। तो ये एक दो तीन चीज़ें आ गई अब तक हमारी। बिल्कुल इसके सामने मुझे यहाँ पे देखो जो रेट है, यहाँ पे रेट लाना होता है, तो ये मेरा एसएसआर है। उसके नंबर पे जाने के लिए देखो यहाँ पे प्रेस करके ऐसा आप ऊपर कर सकते हैं या फिर माउस का व्हील भी इस्तेमाल करते हैं। आगे की तरफ करेंगे तो देखो इस तरीके से पेज के टॉप की तरफ आते हैं हम, और अब हमारी तरफ अगर घुमाएंगे तो ऐसा नीचे की तरफ आते हैं। तो हमारा जो एसएसआर नंबर है देखो ये है, उसमें ये उसका रेट, यहाँ पर देखो ये एच कॉलम है, यहाँ पे मैं डबल क्लिक करता हूँ और इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। कंट्रोल सी करेंगे, और बिल्कुल इसके सामने यहाँ पर ये रेट पे डबल क्लिक करके कंट्रोल we करके एंटर कर देंगे। यहाँ पर क्लिक करेंगे हम और इसे देखो बोल्ड करते हैं। ये नंबर का जो पैनल है होम टैब में एक क्लिक करेंगे, दूसरा क्लिक करेंगे। अब क्या होता है कि ये Municipal Council का एस्टीमेट है तो इसमें चार परसेंट ऐड करने होते हैं, तो डायरेक्ट ऐड नहीं कर सकते इस अमाउंट पे हम, कुछ तो डिडक्शन करना होता है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ, इक्वल करता हूँ और यहाँ पर देखो इक्कीस परसेंट डिडक्ट करना होता है, तो इस पर क्लिक करके कीबोर्ड से फोर प्रेस करके एंटर कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ क्लिक करूँगा मैं मर्ज रैप टेक्स्ट और यहाँ पर क्लिक करूँगा तो इस तरीके से ये अलाइन हो गया। यहाँ पे क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे और ये बिल्कुल इसके बाजू में ये इक्कीस परसेंट यहाँ क्लिक करके कीबोर्ड से एफ फोर प्रेस करके एंटर कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर देखो स्काडा है, लेकिन इसमें कहीं भी स्काडा वर्डिंग नहीं है, तो उसके लिए एक जगह छोड़ देंगे क्योंकि इसको स्काडा माइनस हो ही नहीं सकता क्योंकि इसमें स्काडा का वर्डिंग नहीं है। तो देखो अभी मैंने इसके लिए यहाँ जगह छोड़ दिया, फिर यहाँ जगह स्काडा के लिए छोड़ा और यहाँ पे क्लिक करके ये सम है, ऑटो सम, इस पर क्लिक करेंगे और एंटर कर देंगे। उसके बाद मैं इस पर क्लिक करूँगा और इसे बोल्ड कर दूंगा। अब मुझे क्या करना होता है कि ये जो अमाउंट आएंगी ये माइनस होने के बाद, और अगर स्काडा लग रहा है तो स्काडा लगने के बाद जो टोटल आएंगी इस अमाउंट पे चार परसेंट लगता है, तो इसके नीचे मुझे चार परसेंट लगाना होता है। तो बिल्कुल यहाँ पर मैं इक्वल करूँगा और ये जो चार Municipal Council के चार परसेंट वाले ये जो रो है मेरा, यहाँ पे क्लिक करूँगा, कीबोर्ड से एफ फोर प्रेस करके एंटर करूँगा। उसके बाद यहाँ क्लिक करना है, इक्वल करेंगे और ये जो चार परसेंट इस पर क्लिक करेंगे और कीबोर्ड से एफ फोर प्रेस करके एंटर कर देंगे। ये जो इक्कीस परसेंट मैंने माइनस किया था वो दोबारा ऐड करना होते हैं। यहाँ पर है ना लीड रहता है ये जो, तो यहाँ पर लीड का कैलकुलेशन आता है। तो अभी इस आइटम को कोई मटेरियल नहीं लगता है इसमें से, इसलिए लीड की भी कोई ज़रूरत नहीं रहेगी यहाँ पर, इसलिए वो कैलकुलेशन नहीं आएंगे। यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा, इक्वल करूँगा और ये यहाँ पर क्लिक करके कीबोर्ड से एफ फोर प्रेस करके एंटर कर दूंगा। फिर यहाँ क्लिक करना है, मर्ज, रैप टेक्स्ट और इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे और देखो इसके सामने बिल्कुल यहाँ पर क्लिक करके एफ फोर दबा के एंटर कर देंगे। ये क्यों किया गया मैं आपको बताता हूँ अभी। अगर कुछ रूल बदल दिया गवर्नमेंट ने, यहाँ पे इक्कीस के जगह पच्चीस कर दिया उन्होंने, तो देखो मैंने पच्चीस टाइप किया तो यहाँ पे खुद पच्चीस आ जाएगा। पूरा एस्टीमेट है समझो सौ आइटम का, पचास आइटम का, तो हर जगह मुझे करेक्शन करने की ज़रूरत नहीं। अभी उन्होंने चार को तीन कर दिया तो देखो मुझे यहाँ पे तीन करना पड़ेगा, इधर वो खुद ब खुद होता चला जाएगा। नीचे कितने भी आइटम रहने दो, हम उस तरीके से ही सीखने वाले हैं। तो यहाँ पर माइनस ट्वेंटी वन है तो वो रहने देता हूँ, और यहाँ पर चार है तो उसे चार भी रहने देता हूँ। इसलिए हम ये कर रहे हैं, सिर्फ इसको एडिट करेंगे तो नीचे कितने भी आइटम रहने दो वो एडिट होने वाला होता है। अब मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, इसे कलर करता हूँ और यहाँ पर देखिए कोई भी लाइन ले सकते, कोई भी डबल बॉर्डर ले सकते, फिलहाल मैं इसे ले लेता हूँ। अब मुझे एक फार्मूला डालना पड़ेगा ये दोनों का कैलकुलेशन का यहाँ पर। तो देखो कैसे का डालेंगे, इक्वल करेंगे, कीबोर्ड से P R O you type करेंगे तो प्रोडक्ट मिलता है यहाँ। डबल क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, कॉमा और इस पर क्लिक करेंगे और इंटर कर देंगे। ये वही चीज़ है जो हम कैलकुलेटर में करते हैं, कोई नई चीज़ नहीं थी। अब मैं यहाँ पे एक सिंगल क्लिक करता हूँ और इसे राउंड टू लगाता हूँ। आर ओ you round पे डबल क्लिक, आखिर में क्लिक, कॉमा टू और इसे क्लोज करके मैं इंटर कर देता हूँ। इस तरीके से देखो प्रॉब्लम आ रहा है क्योंकि यहाँ पे कुछ सही तरीके से हुआ नहीं है काम, तो इसे कट कर देंगे और यहाँ पर देखो कॉमा के बाद टू लगाएंगे और उसके बाद उसे क्लोज करके फिर इंटर कर देंगे, तो ये दुरुस्त हो गया। अब अगर मैं यहाँ डबल क्लिक करूँ तो देखो इसका टोटल आ गया है। अब मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ डबल, तो मैं यहाँ भी काम कर सकता हूँ और यहाँ भी काम कर सकता हूँ। अभी इसको भी डबल, इस पर डबल क्लिक करके इक्वल के बाजू में क्लिक करके इसे राउंड टू लगा देते हैं। राउंड पे डबल क्लिक करेंगे, आखिर में क्लिक करेंगे, कॉमा टू करेंगे और क्लोज कर देंगे ब्रैकेट को और इंटर कर देंगे। उसके बाद देखो यहाँ पर मैं डबल क्लिक करता हूँ तो ये दोनों सिलेक्शन दिखाते हैं और यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ तो देखो ये दोनों सिलेक्शन बताते हैं। अब ये जो चार परसेंट आएगा ये इस अमाउंट पे आता है और ये जो इक्कीस परसेंट आएगा वो इस अमाउंट पे आता है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे क्लिक करूँगा, कंट्रोल सी करके यहाँ पर क्लिक करूँगा और कंट्रोल we, उसके बाद यहाँ क्लिक करूँगा कंट्रोल we. अब यहाँ पर देखिए ये इक्कीस परसेंट आता है इस अमाउंट पे, तो ये इक्कीस परसेंट भी आता है इस अमाउंट पे, तो ये दोनों एक जैसे होना बहुत ज़रूरत है। अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो देखो यहाँ इसका नंबर दिखता है जी थर्टी, तो मैं यहाँ क्लिक करूँगा और यहाँ पे जो जी चौंतीस है, थर्टी फोर है, उसको तीस कर देंगे और इंटर कर देंगे, थर्टी कर देंगे, तो ये दोनों बराबर हो गया, ये भी और ये भी। और अगर यहाँ क्लिक करेंगे डबल तो देखो ये दोनों का सिलेक्शन है, क्योंकि ये जो चार परसेंट होता है, ये जो चार परसेंट है ये इस अमाउंट पे लगता है। यहाँ पर देखो एक मैं सेल छोड़कर यहाँ पे क्लिक करता हूँ और इस पर क्लिक करता हूँ ऑटो सम पे, तो देखो ये कहाँ तक सिलेक्शन हुआ है, मुझे वहाँ से इसकी टोटल लेनी होती है जो मैंने कलर कर दिया ताकि समझ में आ जाए। इंटर करेंगे, इसे क्लिक करेंगे और इसे बोल्ड कर देंगे। अब मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ और देखो यहाँ पे क्लिक करता हूँ इक्वल के बाजू में और इसे राउंड टू लगा देता हूँ, आर ओ you round पे डबल क्लिक करेंगे, आखिर में क्लिक करेंगे, कॉमा टू करेंगे और इंटर कर देंगे। ये जो है हमने बनाया, ये एक ही बार बनाना होता है और एक मटेरियल के साथ बनाना होता है, उसके बाद सब कॉपी पेस्ट रहता है, जीरो से हर बार काम करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। अब मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक इसे सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे क्लिक करता हूँ और जो भी बॉर्डर पसंद हो बिल्कुल लिया जा सकता है, फिलहाल मैं इसे ले लेता हूँ। ये जो रेट आया है बिल्कुल उसके बाजू में यहाँ पे क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे, ये मेजरमेंट है, ये यूनिट पे क्लिक करके एंटर कर देंगे।
यहाँ पर देखो बॉर्डर दिखाई नहीं दे रहा है। बॉर्डर लाने के लिए कैसा करेंगे, पेज लेआउट साइज ए फोर। तो हमें समझ में आता है कि ये पेज के अंदर रहकर हमें काम करना है। हमारा जो यूनिट है ये इधर बाहर नहीं आना चाहिए। मिसाल के तौर पे देखो इसे थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, ये बाहर चला गया, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे क्लिक करूँगा मैं, ऐसा सिलेक्ट करूँगा, यहाँ पे मेरा कर्सर देखो कैसा है, डबल क्लिक करेंगे। उसके बाद देखो मेरा कर्सर कैसा है, ये यहाँ पर देखिए, ये बी में माउस का बटन प्रेस करके ऐसा क्लिक करके हम इधर इसे छोटा कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे अगर मैं डबल क्लिक करूँ तो यहाँ सिलेक्शन होगा, यहाँ डबल क्लिक करेंगे तो ये सिलेक्शन होगा, यहाँ डबल क्लिक करेंगे तो ये फार्मूला यहाँ दिखाई देगा, यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ दिखाई देगा और यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ दिखाई देगा। तो ये ध्यान में रखना है। उसके बाद मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ टाइप करता हूँ टोटल रेट। ये टोटल जो रेट है ये जाता है हमारा एब्स्ट्रैक्ट शीट में। मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक सिलेक्ट करता हूँ, ये होम टैब है, मर्ज, रैप टेक्स्ट, यहाँ पे क्लिक कर देंगे और इसे देखो बोल्ड कर देंगे। तो ये था हमारा पहला आइटम का रेट एनालिसिस। रेट एनालिसिस दो या तीन तरीके के समझने होते हैं, फिर आप एस्टिमेट बना सकते हैं। कितने भी आइटम रहने दो एस्टिमेट में, बहुत आसानी से बना सकते हैं। अभी तो हम पहले आइटम पे हैं, धीरे धीरे हम आगे और भी चीज़ें देखेंगे। अभी यहाँ पर देखिए, ये पहला आइटम था हमारा मेजरमेंट का और ये था हमारा पहला आइटम हमारा रेट एनालिसिस का। यहाँ पे हम मटेरियल की शीट नहीं बना रहे हैं, इसलिए नहीं बना रहे कि इसे कोई भी मटेरियल नहीं लगता है। उसके बाद देखो ये एब्स्ट्रैक्ट की शीट होती है, मैं इसे सिलेक्ट करके डिलीट कर देता हूँ। कैसे बनाते हैं उसको एक बार फिर से बता देते हैं। ये आइटम नंबर है, यहाँ क्लिक करेंगे, इक्वल, ये मेजरमेंट है, यहाँ पे क्लिक करके एंटर कर देंगे। उसके बाद मैं यहाँ क्लिक करूँगा, इक्वल, मेजरमेंट, यहाँ पे क्लिक करके एंटर कर देंगे। उसके बाद यहाँ क्लिक करना है, ये होम टैब है, ये अलाइनमेंट का ग्रुप है, उसका ये पैनल है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखो सेंटर दिखाई दे रहा है, उसे जस्टिफाई कर लेंगे, यहाँ पे बॉटम दिखाई दे रहा है, उसे टॉप कर लेंगे और ओके कर देंगे। उसके बाद मैं यहाँ क्लिक करूँगा, यहाँ क्लिक करूँगा तो ये हॉरिजॉन्टल सेंटर में आ जाएगा, यहाँ क्लिक करूँगा तो ये टॉप में, टॉप में आ जाएगा। यहाँ क्वांटिटी होती है, यहाँ पे रेट होता है, यहाँ यूनिट और यहाँ पे अमाउंट। मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, इक्वल, ये मेजरमेंट है हमारा, यहाँ क्लिक करके एंटर कर देंगे। एक दो तीन चीज़ें आ चुकी है। देखो ये यूनिट है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये मेजरमेंट है, यहाँ पे क्लिक करके एंटर कर देंगे। यहाँ से लेकर यहाँ तक सिलेक्ट करता हूँ मैं और इसे टॉप पर कर देता हूँ। ये वर्टिकली काम करता है, टॉप पे कर दिया मैंने उसे। यहाँ पर क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे, मेजरमेंट है, ये आखिर की क्वांटिटी लेना हो, ऊपर की नहीं लेना है, एंटर करके इंटर करने से देखो यहाँ पर ये सारी चीज़ें आ जा रही है। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच चीज़ें आ चुकी है मेजरमेंट से। यहाँ क्लिक करेंगे, इक्वल करेंगे। ये रेट एनालिसिस है, आखिर का रेट लेना है, ये रेट नहीं लेना है, इंटर कर देंगे। तो देखो एक और एक दो चीज़ें आ गई है। इसे आप दो डेसिमल तक भी रख सकते हैं, तीन भी रख सकते हैं। अभी फ़िलहाल हम दो रखेंगे, इसे दो ही रखना है। अब ये दोनों का कैलकुलेशन यहाँ करेंगे, इक्वल करते हैं। कीबोर्ड से पी आर ओ टाइप करेंगे, यहाँ पे डबल क्लिक कर देंगे प्रोडक्ट पे। इस पर क्लिक करना है, कॉमा करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और इंटर कर देंगे। यहाँ पर क्लिक करना है, देखो ये होम टैब है, ये नंबर का ग्रुप है, पैनल है। यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, दो डेसिमल अमाउंट को दो डेसिमल रख लिया हमने, तीन डेसिमल रख ही नहीं सकते हम। आप जीरो रख सकते हैं और दो रख सकते हैं, लेकिन तीन नहीं रख सकते। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, इक्वल के बाजू में क्लिक करता हूँ मैं, आर ओ you type करेंगे, राउंड पे डबल क्लिक करेंगे, आखिर में क्लिक करेंगे, कॉमा टू करेंगे, इसे क्लोज कर देते हैं और इंटर कर देंगे। आपको ये दोनों का कैलकुलेशन चेक कर लेना है, ये बरोबर आया है या नहीं। ये क्वांटिटी जो रहती है हमारी, ये चेक कर लेना होता है ये बरोबर आई है या नहीं। ये रेट चेक कर लेना होता है एसएसआर से बरोबर आया है या नहीं। ये जो अमाउंट है ये एक जैसी आना बहुत ज़रूरी है। ये टोटल का कैलकुलेशन चेक कर लेना होता है और ये जो चार परसेंट है ये इस अमाउंट पे लगाना होता है, तो इसे भी कैलकुलेटर से चेक कर लेना होता है। तो इस तरीके से देखिए मैंने मेजरमेंट में काम किया, फिर उसके बाद देखो मैंने रेट एनालिसिस में काम किया। मटेरियल की शीट पे इसलिए काम नहीं किया कि इसे इस आइटम को मटेरियल नहीं लग रहा था। फिर हमने यहाँ पर देखिए अब्स्ट्रैक्ट की शीट पर काम किया है। हमको रिकैप पे काम करना अभी बाकी है। अब आप अनम्यूट कर सकते हैं और मुझसे कुछ बातें कर सकते हैं, कुछ सवालात पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब देता हूँ, फिर हम यहाँ रुक जाएंगे। ये हमारा थोड़ा सा रिवीजन था। अब हम देखिए यहाँ पर ये ड्राइंग रेडी है हमारा सीसी रोड का। इसमें पहला जो रहेगा एम ट्वेंटी रहेगा, ऊपर की लेयर जिसे रिजिड पेमेंट कहेंगे हम। उसके नीचे जो हमारा दूसरा लेयर रहेगा इसे लेवलिंग कोर्स कहेंगे, जो कि एम टेन का रहेगा, और उसके नीचे हमारी सोलिंग रहेगी। ये रबल सोलिंग भी हो सकती है और एटी एम एम की सोलिंग भी हो सकती है। तो हम ये तीन आइटम का जो है हमारे पास ड्राइंग, इसके साथ साथ और कौन कौन से आइटम लगते हैं एस्टीमेट में, जैसे मिसाल के तौर पर रॉयल्टी है, क्वालिटी है, साइन बोर्ड का आइटम है, इस तरीके से और भी चीज़ें देखेंगे। अब आप मुझसे कुछ सवालात कर सकते हैं साहब, पूछिए।